ज़्यादातर स्टूडेंट्स को ऐसा लगता है कि IIT-JEE एडवांस निकाल के iit में जाना ही एकमात्र करियर ऑप्शन है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर हम आईआईटीज़ को हटा भी दें तो उसके बाद भी ऐसे बहुत सारे कॉलेजेस हैं, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं जहां पर जाके आप एडमिशन ले सकते हो After 12th और बहुत ही अच्छा करियर बिल्ड कर सकते हो। इवन कुछ कॉलेज एंड इंस्टीट्यूशंस तो ऐसे भी हैं जो iit ना होके भी करोड़ में पैकेजेस स्टूडेंट्स को प्रोवाइड कर रहे हैं। तो आज के सेशन में उसी के ऊपर अपन लोग डिस्कशन करने वाले हैं। हम बात करेंगे ऐसे top 6 engineering entrance examination के बारे में जहां पर आप एग्जाम देके After 12th admission ले सकते हो। सबसे पहला जो एग्जाम आता है वो आपका है JEE main. No doubt JEE main जब आप क्रैक कर लेते हो तो आप एडवांस के लिए भी एलिजिबल हो जाते हो, बट अगर हम एडवांस को हटा दें और आप सिर्फ JEE मेंस में भी अच्छा परफॉर्म करते हो तो आप 31 NITs, IIEST, 26 triple ITs and 38 ऐसे गवर्नमेंट फंडेड कॉलेजेस हैं जहां पर जाके एडमिशंस ले सकते हो। इवन बहुत सारे स्टूडेंट तो ऐसे हैं जो न्यू iit को हटा के NIT को प्रेफर करते हैं, जिसमें से टॉप NIT की अगर मैं यहाँ पर डिस्कशन करूं तो आपकी है NIT त्रिची। मतलब मैं लिटरली आपको बता रही हूं, जो स्टूडेंट सिलेक्ट हो भी जाते हैं iit में और उनको कोई नई iit मिल रही है और साथ ही साथ कोई ओल्ड NIT मिल रही है तो वो ओल्ड NIT पर जाना ज़्यादा प्रेफर करते हैं। और ये जो मैं डेटा आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये जो जोसा काउंसलिंग की वेबसाइट है वहां से ये ऑथेंटिक डेटा मैं आपके साथ शेयर कर रही हूं, आप भी जाके वहां पर चेक कर सकते हो। अगर मैं इसके बारे में और डिस्कशन करूं तो एग्जाम का जो पूरा नेम है वो आपका है joint entrance examination main. NTA से कंडक्ट कराती है तो कंडक्टिंग बॉडी जो है एनटीए है। जनवरी एंड अप्रैल में ये एग्जाम आपका होता है। यस, एक साल में दो बार jee main का एग्जाम होता है, एक आपका जनवरी में होता है, एक आपका अप्रैल में होता है। So if you want to prepare for this examination, this is the right time to start preparation. Why? The simple reason is आपको प्रिपरेशन में टाइम लगेगा because exam का लेवल जो है मॉडरेट टू डिफिकल्ट होता है। लगभग 10 से 12 लाख स्टूडेंट हर साल इस एग्जामिनेशन को देते हैं। तो अगर आप आज से अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट करोगे सो जनवरी 2025 एंड अप्रैल 2025 में आप एलिजिबल होगे इस पर्टिकुलर एग्जाम को देने के लिए। टोटल 6 टाइम्स आप इस एग्जामिनेशन को दे सकते हो 12 के साथ, और आफ्टर टू After 12 जो दो कॉन्जिक्यूटिव आपके ईयर्स हैं उसमें भी आप इस पर्टिकुलर एग्जाम को दे सकते हो। सेकंड जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन है that is your bitsat. जब आप bitsat के पेपर को क्लियर कर लेते हो तो आपको बिट्स पिलानी, बिट्स गोवा, बिट्स हैदराबाद हो गया, इसमें एडमिशन लेने का मौका मिलता है। और इसी के साथ साथ एक और बेसिकली है that is your BITS Dubai, तो बिट्स दुबई में भी आप एडमिशन ले सकते हो। ये जो bitsat एग्जाम है इसका पूरा नाम है Birla Institute of Technology and Science admission test. इसकी जो कंडक्टिंग बॉडी है बिट्स पिलानी है। मई एंड जून में बेटा ये एग्जामिनेशन होता है, तो आप देख सकते हो बहुत सारे एग्जाम्स बैक टू बैक आपके लगे होंगे। अगर आपने 1 ईयर बढ़िया तरीके से प्रिपरेशन करी और ये सारे एग्जाम्स को टारगेट करने की कोशिश करी तो डेफिनेटली कोई ना कोई एग्जाम तो आप क्रैक कर ही लोगे और jee एडवांस तक भी पहुंच सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। एलिजिबिलिटी की बात करें तो 60% इंडिविजुअल पीसीएम में हो या 75% पीसीएम मिला के 12th class में अगर आपका है तो आप एलिजिबल हो। एग्जाम के लेवल की बात करें तो मेन के कंपेरिजन में काफी ईजी एग्जाम आपको ये देखने को मिलता है।
इसी के साथ साथ अगर हम थर्ड एग्जामिनेशन की बात करें तो वो आपका है W B J double E. Jadavpur university का नाम आपने सुना होगा, बहुत ही अच्छी यूनिवर्सिटी है। अगर आप इसकी एन आई आर एफ रैंकिंग देखते हो तो N I R F ranking आपको 11 देखने को मिलेगी। ये, ये एक ऐसी यूनिवर्सिटी है जो iit ना होने के बाद भी स्टूडेंट्स को करोड़ में पैकेजेस प्रोवाइड कर रही है। तो आप इस पर्टिकुलर एंट्रेंस एग्जामिनेशन को देख के जादवपुर यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले सकते हो। इसी के साथ साथ एग्जाम का नेम तो आपको पता ही चल गया, डब्ल्यू बी जे डबल ई। इसकी जो कंडक्टिंग बॉडी है वो है West Bengal joint entrance exam exam board हो गया। सेशन आपका अप्रैल में होता है। एलिजिबिलिटी की बात करें तो 60% इंडिविजुअल अगर आपके पीसीएम में है then definitely you are eligible for this entrance examination. अगर मैं एग्जाम के लेवल की बात करूं तो इजी टू मॉडरेट एग्जाम आपको देखने को मिलता है, बट हाँ यहाँ पर कोटा होता है, 90% कोटा तो वेस्ट बंगाल का होता है और जो अदर स्टेट है उनका 10% कोटा आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। नेक्स्ट एग्जाम की अगर मैं बात करूं so that is your C U E T. आपने बहुत सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ देखी होंगी, जैसे कि जामिया मिलिया इस्लामिया हो गया, जे एन यू हो गया, ए एम यू हो गया, that is your Aligarh Muslim university, Delhi university हो गई। यहाँ पर जो साइंस है, कॉमर्स है, आर्ट्स है, इसके जो कोर्सेज होते हैं आप सी यू ई टी के एंट्रेंस एग्जामिनेशन को क्रैक करके यहाँ पर एडमिशन ले सकते हो। एंड ये भी बहुत ही अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं, आपको बहुत ही बढ़िया एजुकेशन देखने को मिलने वाला है और फ्यूचर पर्सपेक्टिव से भी देखा जाए तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन आपके लिए रहने वाला है। इसके बारे में थोड़ा और डिटेल में डिस्कशन करते हैं। अगर हम एग्जाम नेम की बात करें, सी यू ई टी है, एन टी ए ही इसकी कंडक्टिंग बॉडी है, एन टी ए इसको भी कंडक्ट कराती है। इसका सेशन भी आप देख सकते हो मई में होता है। वन टाइम प्रिपरेशन, देन आप टारगेट कर सकते हो सारे एग्जाम्स को। एलिजिबिलिटी की बात करें तो 50% मार्क्स आपके क्लास ट्वेल्थ में होने चाहिए और jee के कंपैरिजन में तो ये पेपर काफ़ी ईजी होता है, वेरी वेरी ईजी हम यहाँ पर इसको बोल सकते हैं। इसी के साथ साथ अगर हम कुछ प्राइवेट कॉलेजेस की बात करें तो एक एंट्रेंस एग्जामिनेशन आप और टारगेट कर सकते हो, that is your V I T triple E. इस एग्जाम को देने के बाद आप वी आई टी वेल्लोर हो गया, अमरावती हो गया, चेन्नई हो गया, भोपाल हो गया, ये सारे कॉलेजेस को बेसिकली टारगेट कर सकते हो। इस एग्जाम का अगर आप फुल फॉर्म देखोगे तो Vellore institute of technology engineering entrance exam बोलते हैं। वी आई टी इसकी कंडक्टिंग बॉडी है। ये भी एग्जाम आपका अप्रैल में होता है। एलिजिबिलिटी क्या है, 60% मार्क्स आपके ट्वेल्थ में चाहिए और एग्जाम का लेवल भी यहाँ पर आपको मॉडरेट देखने को मिलता है as comparison to jee main. ठीक है, आगे बात करते हैं sixth examination is your iat exam. ये जो एंट्रेंस एग्जाम है इसको जब आप क्लियर कर लेते हो तो आप सेवन आईसर को टारगेट कर सकते हो। इंडिया का one of the best research institute IISc Bangalore, जहां पर बहुत सारे बच्चों का सपना होता है एडमिशन लेने का, आप इसको भी टारगेट कर सकते हो और इसी के साथ साथ आप iit मद्रास को भी टारगेट कर सकते हो। अगर हम इस एग्जाम की बात करें तो इसका पूरा नाम है आईसर एप्टीट्यूड टेस्ट। इसकी जो कंडक्टिंग बॉडी है Indian Institute of Science Education and Research. ठीक है, सेशन इसका आपको जून में देखने को मिलेगा। 55% मार्क्स आपके क्लास ट्वेल्थ में होने चाहिए और पीसीएमबी में 3 सब्जेक्ट आपके कंपलसरी हैं। एग्जाम के लेवल की बात करें So no doubt easy to moderate के लेवल पर आपको ये एग्जाम देखने को मिलने वाला है। सो, अगर आपका जेई एडवांस का सपना पूरा हो रहा है देन बहुत ही अच्छी बात है। अगर आप जेई एडवांस को साइड में भी कर दो उसके बाद भी आपके पास बहुत सारे ऐसे एंट्रेंस एग्जामिनेशन हैं जिसको आप टारगेट करके अपने करियर में बहुत आगे तक जा सकते हो। होपफुली आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। इसके अलावा भी आपके कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you very much, good bye, take care.